हमारी में क्यारेक्टर लिंडा को उसका हजबन जबर्दस्तिकर एडल विम करने के लिए मजबूर करता है इसके बाद उसकी पूरी लाइफ को वही कंट्रोल कर रहा था क्या आप इससे वह बच पाएगी या हम आज के हमारी मूवी लवलेस जो 2013 की एक हॉल्यूड ट्रू में आप काम कर रही थी उसकी मूवी बहुत ज़्यादा हीट हो चुकी थी अब भी वह बहुत ज़्यादा दुखी है अब इसके बाद यहां पर वह कैसे पहुची इसका फ्लैश्बैक हमें दिखाय जाता है एक दिन लिंडा की मदर घर पर नहीं थी तो सुमिंग पूल के पास लिंडा और उसकी फ्रेंड पैट्स यह दोनों हैंग आउट कर रहे थे पैट्सी अपने इनर्वेयर निकाल लेती है तो लिंडा को पसंद नहीं आता एक साल पहले उसके साथ एक हाथसा हुआ था उसके बाद बहुत ज़्यादा डर कर रहती है उसका एक बॉइफ्रे इन में कुछ तो मिसिंग लग रहा है इनके वास नाशने वाली लटकिया नहीं है पैट्सी बहुत ही फोरवर्ड थी तो जाकर स्टेज पर नाशने लग गए लिंडा ने थोड़ी देर में उसे जॉइन किया यहाँ पर हमारा और एक मेन क्यारेक्टर मुझूद था इसका नाम था चक चक की नजर लिंडा पर पड़ी और सो बहुत ही अच्छी लगती है जगों से कहता है कि तुम दोनों प्रोफेशनली भी डांस कर सकते हो इसके बहुत ही जादा पैसे मिलते हैं लिंडा कहती कि क्या है सचफुश में पॉसिवल भी है लिंडा पुछती कि मुझ से क्वेशन करने लग जाती है यह किसकी बार्ट है किसके साथ जा रही है सब कुछ क्वेशन पूछने के बाद ही उसने लिंडा को बाहर बेजा उसकी मदर बहुत ही ज़्यादा कंसरवेटिव थी यह बार्ट ही एक टाइप से चक और लिंडा की एक डेटी थी मूवीज व बुछता है कि ऐसा क्या हुआ लिंडा ने कहा कि गल्दी से मैं एक साल पहले प्रेग्नेंट हो गई थी मेरी मदर ने मेरे बेबी को और आप्शन के लिए डाल दिया चक के साथ कोई भी रिलेशन्शिप स्टार्ट करने से पहले उसके साथ औरनेस रहना चाहती थी चक कहता है कि मुझे इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता मैं तुम्हारे पैरन्स से मिलना चाहता हूँ जिस तरीके से चक है तो लिंडा को लगता है कि उसके पैरन्स को चक पसंद नहीं आएगा चक कहता है मैं हंड्रेट वर्सन गैरेंटी देता हो कि मैं उसे पसंद आओंगा आपके पास तो वार की बहुत सारी स्टोरीज होंगी मेरे पास वैसा कुछ भी नहीं है वो सिर्फ उन्हें इंप्रेस करना चाहता था इसके बाद ये दोनों कीचन में गए पैरन्स टीवी देख रहे थे तो कीचन में ये दोनों इंटिमेट हो जाते है इसके बाद चक लि के लिए लिंडा को जड़ा लेट हो गया तो उसकी मदर उसे बहुत मार दिया उसने घर चोड़ दिया और चक के साथ रहने लग गई थी एक दिन चक के आपर बार्टी चल रही थी पार्टी में लिंडा की फ्रेंड पैट्सी भी आई हुई थी वो चक के बास जाती है तो चक ने एडल फिम लगाई हुई थी पैट्सी बुछता है क्या तुम्हें ये सब पसंद है पैट्सी को इतना अच्छा नहीं लगता था चक पैट्सी के पास जाने लग गया और उसे किस करने लग गया पैट्सी उसे दूर फेक कर लिंडा के पास आ जाती है उसने कहा कि व तो भी दिखाया जाता था ये सब करना लिंडा को अच्छा नहीं लगता था पर फिर भी चक के कहने पर उसे खुश करने के लिए कर लेती है एक दूसरे के साथ बहुत ही खुश थे तो इन्होंने शादी कर लिए अब इसके बाद थोड़ा टाइम गुजर जाता है लिंड लगता था कि चक डांस करने वाली लड़कियों को सप्लाइ करता है पर अब उसे पता चला कि उनके प्रॉस्ट्यूशन में भी उसका हाथ है चक ने कहा कि उन्हें हमेशा पैसों की जरूरत होती है तो मैं उन्हें हेल्प करता हो इसमें कुछ भी गलत नहीं है चक और ने लिंडा को बाहर भेज दिया और चक से कहते हैं कि लड़की नहीं चलेगी आज कर लोगों को सब कुछ आर्टिफिशल देखने की आदत पड़ गई है लिंडा को तो डायलोग बोलना भी नहीं आता चक कहता है कि मैं तुम्हें टेमो दिखाता हो लिंडा और वो जब इ लिंडा को कास्ट करने के लिए रेडी हो गया नेकसेन में हम देख कि शुटिंग की स्टार्टिंग हो चुकी थी यहाँ पर इनका इन्वेस्टर आए जिसका नाम था एंथोनी लिंडा से कहता है कि मैंने तुम्हारा काम देखा है तुम्हें बहुत ही बड़ी स्टार बनो जाता है उसने कहा कि सब कुछ एकदम अच्छा होगा जब हम दोनों सीन में होंगे तो स्लूली स्लूली बाकी की सब चीज़े फेड हो जाएगी मूवी के पहले कुछ सीन शूट होता है अगली दिन लिंडा का हिरो के साथ इंटिमेट होने का सीन था इनके स्पॉंसर एंट पड़ेगी पर फिर भी इसकी बात नहीं मानता अगली दिन शूटिंग स्टार्ट हुए और लिंडा के स्किल देखकर सब लोग हेरान हो गए थे लिंडा के सामने हिरो भी फिर्स सीन में जादा परफॉर्म नहीं कर पाया था यह सब सक्सेस्फूल हुआ और रात में यह स्टार्ट हुआ वह जारा उनकमफटेबल थी तो फोटोग्राफर लेरी कहता है कि जिस तरीके से मुवी में तुमारे क्यारेक्टर की डिवलप्मेंट हुई है उसी तरीके से तुम फिल करो लिंडा का बहुत ही अच्छे से फोटो शूट हुआ और अपनी फोटो उसे बह पूरी मुवी स्पॉनसर की थी इससे पैसा तुम्हें कमाने वाला हो मुवी बहुत ही बड़ी हीट हो जाती है और लिंडा के इंट्रीउज वेगरा स्टार्ट होने लग गये लिंडा का सपना था कि उसे एक्च्छल मुवी स्टार बनना है लिंडा को परेंस को इसके बार हीव लिंडा से एदा है कि तुम्हें एक्च्छल में मुवी स्टार बन सकती हो वो इसके लिए उसे हेल्प कर सकता है अब इसके बाद हम देखते हैं कि बहुत सारे साल गुजर चुक है यह सब काम वो नहीं कर थी और अब वो एक बुक लिक रही थी बुक लिकने से पहले उसके पब्लीशर ने उसे वह सच बोल रही है जूट इसकी टेस्स लेने के लिए अब तक जो भी सिच्वेशन हमें बताई जा रही थी इसके पैरलल में एक्च्छल में लिंडा के साथ क्या हुआ था यह अब हमें पता चलेगा लिंडा के साथ चकने जब शादी की थी तो लुमाय तो चग लिंडा को रेडी करकर एक क्लब में लेकर गया एक डॉक्टर से बात करने लग गये थे उस डॉक्टर को लिंडा बहुत ही पसंद आई थी तो चग ने लिंडा को उसके साथ इंटिमेट होने के लिए जबरदस्ती कि वह लिंडा से प्रोस्ट्रिशन करव पाने लग गया था अगर वो यह सब नहीं करती तो चग उसे बहुत ही जादा हर्ड कर देता इन सबसे तंग होकर लिंडा एक राद अपनी मदर के पास आ गया मदर को पता चल गया कि कुछ ना कुछ तो गड़वड है वो पुछ दे कि हुआ क्या कुछ दिनों के लिए मैं यहाँ पर रह सकती हो लिंडा की मदर कहती है कि जब मैं 18 साल की थी तब ही प्रेगनंट हो गई थी तुमारी सिस्टर को लेकर मुझे इस सोसाइटे में रहना पड़ा था और मुझे बहुत ही जादा तकलिफ हुई थी तुमारे फादर बाद में मिले और उस वज़े से सब कुछ ठीक हो गया था तुमारा हजबन ही तुमें समाल सकता है अगर तुम बिना हजबन के हमारे घर पर रहोगे तुमारा जीना बत्तर हो जाएगा वो कुछ चाहता था और शायद तुमने वही नहीं किया और इसी वज़े से तुम यहाँ पर आ गई हो अपने पदी को आने पर चक उसे कहता है तुम अब एक मूवी करोगी मैंने तुम्हारे लिए पाड़ लाने के लिए बहुत ही जादा मेहनत किया चक ने उसे गन लगा कर थमका हुआ था इसके बाद हम लिंडा को मूवी सेट पर रोता हुआ देख सकते हैं सब कुछ उसके साथ जबर्दस्त प्मारे लिए बहुत ही वरीड हु लिंडा कहती यह सब मूवी में कर रहा हुए या इस वज़य से पैटसे ने कहा कि वह atom कुछ करने के लिए जबarदस्ति कर रहे बहारा कर चक यह सब बाती उन रहतह है तो लिंडा डर कर कहती है कि मैं बहुत ही लगी हूँ omt एक दिन पार्टी में चग एंतोनी के साथ पैसों को लेकर बात कर रहा था एंतोनी ने कहा कि मैंने अल्रेडी लिंडा से बात की हुई है अगली मुवी में मैं उसे डबल पैसे देने वाला हूँ लिंडा ने चग को इसके बारे में बताया नहीं था तो उससे बहुत मारता है चग ने इनके मुवी के स्पॉंसर से पैसे लेकर अपने लिए घर वेगरा भी बाई कर लिया था एक आत में उसके कॉंटेक में आया था जिसके साथ मिलकर वो टॉइज वेगरा सेल करकर बहुत सारे पैसे कमाने वाला था जबरदस्ती लिंडा की एक फेक बायोग्राफी लिखना भी वो स्टार्ट करते हैं एंथोनी चग के पास आकर उसके पैसे फिर से वापस मांगता है चग ने कहा कि थोड़े दिनों में मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा पर एंथोनी कहता है कि लिंडा को सिर्फ और एक मूवी करने के लिए मना लो पैसों के बारे में इसको कॉल लगाती है उसके फादर कहता है कि मुझे तुम्हारी मूवी के बारे में पता है तुम्हें यह सब करता में देख नहीं सकता क्या तुम्हारी परवरिष्ट में हमसे कुछ गल्ती हो गई थी यह सब सुनकर लिंडा को बहुत बुरा लगा चक लिंडा से आता है अब तुम्हें और एक मूवी करनी पड़ेगी पर लिंडा इस बात को माननी रही थी उसने कहा कि चलो हमें एक और पार्टी में जाना है उसे एक होटेल रूम में गया और वहाँ पर उसका सोधा किया वहाँ बहुत सारे लोग थे लिंडा को उसने गन लगा कर धम गया सब मि पुछते हैं कि क्या तुम लोग ठीक हो पुलिस ऑफिसर ने लिंडा को फैचान लिया जख है कि मैं इसका हस्बर्ण हो हम अब घर ही जा रहे हैं लिंडा डर कर कुछ भी कहा नहीं पाती है पुलिस ऑफिसर ही लिंडा को आटोग्राफ ले लेता है सुबहा उने पर चक सारी सिच्वेशन उसे समझा दिया वो गयती है कि अब मैं और एक मूवी नहीं कर सकती है एंटोनी डिसाइड करता है कि उसे सपोर्ट करेगा उसने उसे रहने के लिए बहुत यह अच्छी से जगा दिये चग लिंडा को हर जगा धुड़ने की कोशिश करता है फाइनली हो बहुत मारा और इसके बाद 6 साल गुजर गए थे लिंडा अपने बायोग्राफी लिख रही थे उसका हमें घर दिखाया जाता है जिसमें उसका हजबन और एक छोटा सा बेटा था उसे पब्लीचर से कॉल आया था और इसकी स्टोरी अपरूड हो गई थे लिंडा की हजब सब्सक्राइटी में बताया जाता है जैसे हमारा पतिक है वैसे हमें सब कुछ करना पड़ेगा यह इंटर्यू लिंडा की मदर सुन रही थे यह बात मदर नहीं उसे कही थी तो इस वजह से उसे बहुत ज्यादा गिल्टी मैसुस होता है लिंडा ने कहा कि मेरे साथ जो भी फिर से एक फैमिलियों बन चुके थे इसे एक मुमेंट पर यह मुवी एंड हो जाती है लिंडा के मुवी ने 600 मिलियन डॉलर्स गमाए थे जिसमें से उसे सिर्फ 1250 डॉलर्स मिले उसकी बुक बहुत फेमस हुई थी चक को बाद में हाटड़ाग आकर उसकी डेथ हो गई बंधि यह मुवी हमें बता कर जाती है कभी-कभी हमें लगता है कि हमारे हाथ में कुछ चीजे नहीं है और आप अपने आपका ख्याल रखिये